हेलो स्टूडेंट्स, ये आपकी एट्थ ऑनलाइन क्लास है science की। लास्ट लेक्चर में हमने सेकंड चैप्टर फिनिश किया था, तो अब तक हमने दो चैप्टर पढ़ लिया है, क्रॉप प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट यानी कि फसल उत्पादन एवं प्रबंध, और दूसरा चैप्टर माइक्रो ऑर्गेनिज्म यानी कि सूक्ष्म जीवाणु। सैटरडे को जो आपकी डाउट क्लियरिंग क्लास थी उसमें आप सबने काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछे थे, तो उस पर जो सबसे ज़्यादा पूछा गया था कि अभी तक आपको चैप्टर वन के क्वेश्चन आंसर्स क्यों नहीं दिए गए हैं, तो आपको चैप्टर वन के क्वेश्चन आंसर्स जो हैं वो पीडीएफ के फॉर्म में दे दिए जाएँगे। अगर आपके पास फेयर कॉपी है तो आप फेयर कॉपी में लिखिए, अगर आपके पास फेयर कॉपी नहीं है तो आप रफ में लिखिए, but the answer should be written properly, clear तरीके से साफ से लिखिएगा। नेक्स्ट चीज़ की आप लोगों ने काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछे थे, आपको कई टॉपिक्स में डाउट थे, तो अब हम crop production and management chapter one से Revision स्टार्ट करते हैं फर्स्ट चैप्टर का। तो हर एक टॉपिक को ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा और अगर फिर से कुछ नहीं समझ आता है तो आप वापस से पूछ सकते हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं आज की क्लास, और हमारा पहला टॉपिक जो हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे, फसल उत्पादन एवं प्रबंध। इस चैप्टर में पहला टॉपिक है हमारा एग्रीकल्चर यानी कि कृषि। तो सबसे पहली बात आती है कि एग्रीकल्चर की ज़रूरत ही क्या है, क्यों हम एग्रीकल्चर करते हैं, क्यों हम कृषि करते हैं। हमें पता है कि हर एक लिविंग बीइंग को जो है खाने की ज़रूरत होती है। प्लांट्स अपना खाना खुद से बना लेते हैं, वो प्रोड्यूसर्स होते हैं, लेकिन ह्यूमन और एनिमल्स ये क्या है, खुद से अपना खाना नहीं बना सकते हैं, तो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली ये प्लांट्स पे डिपेंड करते हैं। तो इतनी मतलब अगर सिर्फ भारत की क्या बात करें, अगर हम पूरे वर्ल्ड की बात करते हैं तो so many people are there, इतनी ज़्यादा जनसंख्या है, उन्हें प्रॉपर अमाउंट में फूड मिले इसके लिए हम क्या, हमें क्या करना पड़ेगा, एग्रीकल्चर करना पड़ेगा, यानी कि कृषि करनी पड़ेगी। तो ये रीज़न है। अब हम समझते हैं कि कृषि होती क्या है, डिफाइन कैसे करते हैं। तो ये एक ऐसा विज्ञान है, कृषि विज्ञान एक ऐसा विज्ञान है जिसमें कि हम क्रॉप के ग्रोथ यानी कि फसल उत्पादन से लेकर के जानवरों के यानी कि पशुपालन तक का जो मैटर है वो पूरा चीज़ इंक्लूड करते हैं। यानी कि एग्रीकल्चर वह विज्ञान है, that science, it is that science which includes raising of the plant and rearing of the animals, दोनों चीज़ इसमें इंक्लूड होती है। किस लिए? ताकि ह्यूमन यूज में इसका बेनिफिट हो सके ह्यूमन के लिए। ये हो गई एग्रीकल्चर की डेफिनेशन। अगर हम एग्रीकल्चर समझना चाहते हैं तो उसके चार पॉइंट्स हैं जो हमें समझने होंगे इससे रिलेटेड। पहला है सॉइल मैनेजमेंट यानी कि मिट्टी का प्रबंध। किस तरीके से फसल के हिसाब से हमें मिट्टी तैयार करनी है, कौन सी फसल के लिए कौन से तरह की जो मिट्टी है वो ज़्यादा अच्छी होगी ताकि हमारी ग्रोथ अच्छी हो, ये चीज़ हम समझेंगे सॉइल मैनेजमेंट में।
अगली चीज़ आती है क्रॉप फ़ार्मिंग यानी कि फ़सल उत्पादन। तो फ़सल को लगाने से लेकर के उसके ग्रो होने तक और फिर उसकी हार्वेस्टिंग तक, ये पूरी चीज़ें कहाँ आती हैं? क्रॉप फ़ार्मिंग में। तीसरा है हॉर्टिकल्चर या फिर बागवानी। इस पे हम पढ़ते हैं कि किस तरीके से फल, सब्ज़ी या फूल या फिर कोई डेकोरेटिव प्लांट्स जो है उनको उगाया जाता है। और एनिमल हस्बेंड्री फोर्थ पॉइंट है, जिसको हिंदी में हम पशुपालन कहते हैं, और इसमें हम ये पढ़ते हैं कि किस तरीके से पशुपालन किया जाता है। अगला टॉपिक स्टार्ट करने से पहले ये समझ लेते हैं कि कृषि की शुरुआत कहाँ से हुई थी, एग्रीकल्चर की स्टार्टिंग कहाँ से हुई थी। तो लगभग दस हज़ार साल पहले तक इंसान एक जगह से दूसरी जगह वो घूमता था, विचरण करता था, क्या करने के लिए? खाने के और रहने के खोज में, कि उसे प्रॉपर तरीके का खाना मिले, रहने के लिए सही जगह मिले। उस टाइम पे वो कच्चे फल खाते थे, कच्ची सब्ज़ियाँ खाते थे। फिर धीरे धीरे करके उन्होंने जानवरों का शिकार करना शुरू किया और फिर धीरे धीरे करके with the passage of time उन्होंने कृषि शुरू की, यानी कि खाद्य फ़सलें जो होती हैं, खाने वाली जो फ़सलें हैं, क्रॉप्स हैं, उनको ग्रो करना स्टार्ट किया। इस तरीके से एग्रीकल्चर जो है उस, ये जो है एग्रीकल्चर का ओरिजिन है। तो हमारा सेकंड टॉपिक है इसके बाद मॉडर्न एग्रीकल्चर, यानी कि आधुनिक कृषि। समय के बीतने के साथ साथ इंसान ने ये सीखा है कि किस तरीके से कौन से क्रॉप को ग्रो करना चाहिए, यानी कि कौन सी मिट्टी हो, कैसा, कितना अमाउंट ऑफ़ वाटर चाहिए, कितना पानी चाहिए, किस सीज़न में हम क्रॉप को ग्रो करें तो हमें ज़्यादा फ़सल मिलेगी। तो ये सारी चीज़ें जो हमने सीखी हैं धीरे धीरे करके, ये सारी चीज़ें क्या हैं, एक तरीके का एक्सपीरियंस है जो कि हम मॉडर्न एग्रीकल्चर में पढ़ेंगे। जैसे कि अगर हम एग्जाम्पल लें चावल का, तो चावल को ग्रो करने के लिए हमें क्लेई सॉइल चाहिए होता है और बहुत चावल की ग्रोथ के लिए बहुत सारा पानी चाहिए होता है। जबकि हम वीट की बात करें तो उसके लिए हमें एलुवियल सॉइल चाहिए होता है और पानी जो है वो कंपेरेटिवली कम अमाउंट में चाहिए होता है। तो ह्यूमंस ने ये रियलाइज़ किया कि किस तरीके से अलग अलग क्रॉप्स के लिए, किस क्रॉप के लिए ज़्यादा पानी की ज़रूरत है, किस क्रॉप के लिए कम पानी की ज़रूरत है, कौन से क्रॉप के लिए किस तरीके की मिट्टी चाहिए। उसी हिसाब से फिर डैम्स बनाए गए, कैनल्स बनाए गए ताकि प्रॉपर सिंचाई हो सके फील्ड्स की। फिर ह्यूमन ने काफ़ी सारे टूल्स भी बनाए हैं, जैसे कि हल है, हल शाफ्ट होता है, एक्स है, सिकल है, ताकि इन सारी चीज़ों से खेती आसान हो सके। उन, उसने नए नए तरीक्स भी नए नए तरीके भी बनाए हैं, जैसे कि अगर पेस्ट रेजिस्टेंस की बात करें, यानी कि कीटाणु अगर आपकी फ़सल पे लग जाते हैं तो उसने दवा अलग अलग तरीके की पेस्टिसाइड्स बनाए हैं या फिर हर्बिसाइड्स बनाए हैं जो कि क्या करते हैं, इनको ख़त्म करते हैं और फ़सल को प्रोटेक्ट करते हैं। साथ ही साथ अब जो है वो नए नए तरीके के हाइब्रिड सीड्स का यूज़ होने लगा है। इंडिया में भी अगर बात करें तो वीट के बहुत सारी ऐसी वैरायटी अब हम ग्रो कर सकते हैं जो कि बहुत ही अच्छी फ़सल देती हैं। इसके अलावा मॉडर्न एग्रीकल्चर में हम पढ़ेंगे कि फर्टिलाइज़र्स की बात करें अगर तो फर्टिलाइज़र्स और पेस्टिसाइड्स जो है वो अब आराम से किसानों को मिल जाते हैं शॉप्स पे, जो कि ना सिर्फ़ फ़सल का प्रोटेक्शन करते हैं, क्रॉप की प्रोटेक्शन करते हैं, बल्कि उनको प्रॉपर न्यूट्रिशन भी देते हैं। तीसरा टॉपिक जो हम इसमें पढ़ेंगे वो है क्रॉप्स एंड their classification, यानी कि फ़सल और उनका वर्गीकरण, करण, कि किस तरीके से हम फ़सल को अलग अलग कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं। तो इसके लिए ये समझते हैं सबसे पहले कि अलग अलग तरीके की फ़सल होती है, जैसे कि कुछ ऐसी सब्ज़ियाँ होती हैं, कुछ फल होते हैं और कुछ सीरियल्स होते हैं, यानी कि अन्न होते हैं। कुछ ऐसे मौसम होते हैं जिसमें कि अगर हम किसी फ़सल को उगाएँ तो उसका जो प्रोड्यूस है, जो उसका फाइनल जो क्रॉप निकल के आता है वो क्या होता है, उसकी यील्ड बहुत ज़्यादा होती है, अमाउंट ज़्यादा होती है। और उसी क्रॉप को अगर हम किसी और सीज़न में लगा दें तो हमें वही प्रॉपर यील्ड नहीं मिलेगी। बात करते हैं इंडिया की, तो इंडिया में, भारत में यहाँ पे अलग अलग जगह पे जो जलवायु की परिस्थिति है, यानी कि अलग अलग जगह पे अलग अलग तरीके की मिट्टी है, मॉइस्चर अलग अमाउंट है, टेम्परेचर अलग है, कहीं ज़्यादा बारिश होती है, कहीं कम बारिश होती है। तो इस पॉइंट ऑफ़ व्यू से हर एक जगह दूसरी जगह से क्या है, डिफरेंट है। तो कुछ ऐसी जगह है जहाँ पे हम एक तरीके का क्रॉप ज़्यादा अच्छे से ग्रो कर सकते हैं, कुछ ऐसी जगह पे है जहाँ हम उसी क्रॉप को अच्छे से ग्रो नहीं कर सकते हैं। तो इस बेसिस पे हम सी, सीज़न के बेसिस पे या फिर लाइफ साइकिल के बेसिस पे हम क्रॉप्स को क्लासीफाई करते हैं। उससे पहले हमें तीन डेफिनेशंस हैं जो कि समझना ज़रूरी है कि फ़ील्ड क्या होता है, क्रॉप क्या है और प्रोड्यूस क्या है। तो फ़ील्ड हम उस जगह को कहते हैं जहाँ पर कि क्रॉप्स को या प्लांट्स को लगाया जाता है। हिंदी में हम फ़ील्ड को खेत कहते हैं। फिर अगला आता है क्रॉप यानी कि फ़सल। तो जो भी प्लांट हम बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में ग्रो करते हैं, याद रखिए कि वो प्लांट्स जिनको कि हम लार्ज क्वांटिटी में ग्रो करते हैं फ़ील्ड पे, उनको हम क्रॉप कहते हैं। और फिर जब क्रॉप प्रॉपर तरीके से ग्रो हो जाता है तो जो हमें फाइनल इसका प्रोडक्ट मिलता है उसको हम प्रोड्यूस या उपज कहते हैं। स्टार्टिंग में जो क्रॉप्स ग्रो किए जाते थे वो थे वीट, बार्ली, राइस और कॉर्न, भुट्टा।
अब हम क्रॉप्स को क्लासिफाई करेंगे बेस्ड ऑन सीजन, यानी कि मौसम के हिसाब से। तो जो मौसम के हिसाब से अगर हम क्रॉप्स को डिफाइन करें तो दो तरीके के होते हैं। पहला है खरीफ क्रॉप यानी कि खरीफ फसल, और दूसरा है रबी क्रॉप यानी कि रबी फसल। सबसे पहले समझते हैं कि खरीफ फसल क्या होती है। तो खरीफ फसल जो है ये सामान्यतः हम जून से सितंबर तक खरीफ फसल को बोते हैं, यानी कि इनको इनको जब ग्रो किया जाता है तो वो कौन सा मंथ होता है? फ्रॉम जून टू सितंबर। और फिर इनकी हार्वेस्टिंग होती है, यानी कि इन क्रॉप्स को जब लगाया जाता है तो वो मंथ्स होते हैं जून और जुलाई, और जब इन फसलों की कटाई की जाती है तो वो महीना होता है सितंबर या अक्टूबर। अब इसमें एग्जाम्पल क्या क्या है, कौन कौन सी फसल जो है वो खरीफ फसल है? तो धान है, मक्का है, सोयाबीन है, ये कैसी फसल है? खरीफ फसल है। फिर से समझिए कि खरीफ फसल को जून या जुलाई में लगाया जाता है और जब ये उसकी जो उपज है उसकी कटाई सितंबर या अक्टूबर में होती है। अगला आता है रबी क्रॉप या रबी फसल। तो ये क्या होते हैं, इनको हम ठंडी के सीजन में लगभग अक्टूबर टू नवंबर में ग्रो करते हैं और इनकी कटाई जो है वो मार्च या अप्रैल में होती है। एग्जाम्पल के लिए गेहूं है, मटर, चना, सरसों, ये सारे क्या हैं, रबी क्रॉप्स के एग्जाम्पल हैं। इसके बाद जो हम crop crop and their classification में जो अगली चीज़ पढ़ेंगे वो है बेस्ड ऑन लाइफ साइकिल, यानी कि क्लासिफिकेशन उनकी लाइफ साइकिल के बेसिस पे कि वो कितने साल तक रहते हैं या कितने ग्रोइंग सीजन तक रहते हैं। तो इसके हिसाब से हमने इनको तीन कैटेगरी में डिवाइड किया है, एनुअल, बाइनियल और पेरिनियल। एनुअल क्रॉप्स क्या होते हैं? ये क्रॉप सिर्फ एक ग्रोइंग सीजन लेते हैं अपनी लाइफ साइकिल को कंप्लीट करने के लिए। जैसे कि इसका एग्जाम्पल है गेहूं, चावल और मक्का। एनुअल क्रॉप्स की जो फसल की जो कटाई होती है वो हमेशा सिर्फ और सिर्फ एक बार होती है, ठीक है। यानी कि गेहूं, चावल और मक्का, इनकी कटाई कितनी बार होती है, इनकी फाइनल जो हमें हार्वेस्ट मिलता है वो सिर्फ एक बार मिलता है एक प्लांट के लिए। अगला है बाइनियल, जिनको कि दो ग्रोइंग सीजन चाहिए होता है ग्रो करने के लिए। पहले साल में ये प्लांट क्या करते हैं कि फूड को अपने रूट में स्टोर करते हैं, खाने को अपने जड़ों में रखते हैं और फिर अगले साल में ये फल या फिर सीड्स जो भी हैं उनको प्रोड्यूस करते हैं। एग्जाम्पल के लिए गाजर, पत्ता गोभी और प्याज। फिर जो तीसरी कैटेगरी है वो है पेरिनियल्स। ये ऐसे क्रॉप्स होते हैं जो कि दो से अधिक साल लेते हैं ग्रो करने के लिए।
और उसके बाद मतलब ये लगातार सीड्स प्रोड्यूस करते रहते हैं। पेरिनियल क्रॉप्स की कटाई जो है मतलब इससे जो फ़सल निकलती है मतलब जिसका प्रोडक्ट होता है, वो हम कई बार हार्वेस्ट कर सकते हैं। जैसे कि केला, आम, सेब, इनके जो प्रोडक्ट्स हैं हम क्या कर सकते हैं? टाइम टू टाइम हम कभी भी जब जब भी प्रोडक्ट हो तो हम निकाल सकते हैं। यानी कि इनको हम एक से अधिक बार हार्वेस्ट कर सकते हैं और अगर एनुअल्स की बात करें तो इसको सिर्फ़ और सिर्फ़ एक बार हार्वेस्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट टॉपिक जो हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे वो है एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस या फिर कृषि पद्धतियाँ। एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस को हम हिंदी में क्या कहते हैं? कृषि पद्धतियाँ। क्रॉप प्रोडक्शन के लिए, फ़सल उगाने के लिए फार्मर्स को बहुत सारे स्टेप बाय स्टेप काम करने होते हैं और वो भी प्रॉपर टाइम पे मतलब वो सारे काम के लिए टाइम फिक्स है और उसी के हिसाब से उन्हें वो सारे काम करने होते हैं। तो वही जो सारे स्टेप्स हैं वो आते हैं एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस में। एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस में जो सबसे पहला टॉपिक है वो है प्रिपरेशन ऑफ़ सॉइल। फ़सल लगाने से पहले सबसे ज़रूरी चीज़ है कि हमें मिट्टी को तैयार करना है। इस तरीके से कि हमारा जो क्रॉप है वो क्या हो, बहुत ही अच्छे से ग्रो करे। फ़सल को उगाने से पहले मिट्टी को तैयार करना जो है वो है फ़र्स्ट स्टेप। मिट्टी को पलट करके हम क्या करते हैं इसमें कि अगर हम मिट्टी को, अगर मिट्टी की हम जुताई कर दें, यानी कि उसमें जो ऊपर वाला जुताई करने से होता क्या है, प्लाइंग करने से, कि जो मिट्टी के ऊपर वाला सरफेस है वो नीचे चला जाता है थोड़ा सा और जो नीचे वाला सरफेस है वो ऊपर आ जाता है, यानी कि जो मिट्टी है वो उलट पलट जाती है, इस तरीके से अगर समझिए आप तो। तो इससे होता क्या है, जो भी खनिज तत्व है, न्यूट्रिएंट्स हैं सॉइल के, वो ऊपर आ जाते हैं और प्लांट्स जब आप ग्रो करेंगे क्रॉप को तो उसका जो जड़ है वो बहुत अंदर तक जाएगा, अच्छे से ग्रो करेगा। क्योंकि मिट्टी के जो ऊपर का जो टॉप सॉइल लेयर होता है, यानी कि थोड़े ही कुछ ही सेंटीमीटर तक इसकी लेंथ होती है और वही जो है पौधे की ग्रोथ में उसकी हेल्प करता है। इसमें जो पहला टॉपिक है वो है प्लॉइंग या फिर प्लॉइंग को हिंदी में हम कहते हैं जुताई। तो मिट्टी को उलटने पलटने का, की जो प्रोसेस है उसको हम प्लॉइंग कहते हैं, यानी कि सॉइल को टर्न ओवर करने की और फिर उसमें फरोज या ग्रूव्स बनाने की जो प्रोसेस है जिसमें कि हम सीड्स लगा देते हैं, तो उसको हम क्या कहते हैं, प्लॉइंग कहते हैं या फिर जुताई कहते हैं। इसको हम प्लाव की हेल्प से यानी कि हल की हेल्प से करते हैं। हल लकड़ी का बना हो सकता है या फिर लोहे का भी बना हो सकता है। अगर मिट्टी काफ़ी ज़्यादा सूखी हुई है तो हमें प्लॉइंग से पहले उसको पानी देने की ज़रूरत भी पड़ सकती है।
कभी कभी प्लॉइंग से पहले ही खाद कई लोग दे देते हैं, लेकिन प्रोसेस के हिसाब से प्लॉइंग के बाद ही खाद डाली जाती है। तो प्लॉ जो है उसको या तो कोई जानवर या फिर बुलक, जानवर जैसे कि हॉर्सेस या फिर बुलक्स क्या कर सकते हैं, बैल उसको खींच सकते हैं। आजकल तो जो प्लॉइंग है वो ट्रैक्टर ड्रिवन कल्टीवेटर से यूज़ की जाती है, यानी कि कल्टीवेटर होता है जो कि ट्रैक्टर से उसको लगा देते हैं और फिर उसको यूज़ करते हैं। इससे ना सिर्फ टाइम और बल्कि साथ ही साथ क्या बचता है, लेबर भी बचता है, मेहनत भी बचती है। अब हम पढ़ेंगे कि प्लॉइंग के फ़ायदे क्या होते हैं, क्यों करते हैं। तो प्लॉइंग जो है वो मिट्टी को ढीला कर देती है, लूज कर देती है। तो इसका फ़ायदा सबसे पहला ये है कि जो जड़ें हैं क्रॉप की वो अच्छे से आराम से सांस ले सकती हैं। फिर दूसरा है कि जो उसकी जड़ें हैं वो बहुत ही अंदर तक, प्लांट की जो क्रॉप्स की जो जड़ें हैं, रूट्स हैं, बहुत ही अंदर तक प्रॉपर तरीके से सॉइल में ग्रो कर सकती हैं। अगर सॉइल लूज है तो हम जो भी फर्टिलाइजर्स डाल रहे हैं या मैन्योर मिला रहे हैं सॉइल में, वो अच्छे से मिक्स हो जाएगा यूनिफॉर्म तरीके से। और ऑर्गेनिज्म जैसे कि अर्थवॉर्म है, मिलीपिडी है या बैक्टीरिया है, वो सॉइल में कई बार इस तरीके से उनका नंबर मल्टीप्लाई होता है। तो ये सारे क्या हैं, प्लॉइंग के फायदे हैं। अगर बात करें अभी अर्थवॉर्म की, तो अर्थवॉर्म को हम क्या कहते हैं, फ्रेंड ऑफ द फार्मर, क्योंकि वो मिट्टी में एयरेशन का काम करते हैं, यानी कि एयर जो है उसको मिट्टी में बढ़ाने का काम करते हैं। मिट्टी के जो सॉइल के जो पार्टिकल्स होते हैं उनके बीच में एयर को, एयरेशन, अमाउंट ऑफ एयर को बढ़ाने का क्या होता है, ये अर्थवॉर्म का काम होता है, इसलिए इनको हम फ्रेंड ऑफ द फार्मर कहते हैं। अगला चीज़ जो इसमें है वो है लेवलिंग, यानी कि जिसको कि हम हिंदी में समतलन कहते हैं। प्लॉइंग के बाद लेवलिंग की जाती है। इसके लिए या तो वुड का लेवलर होता है या फिर आयरन का बना होता है और उसको हम यूज़ करते हैं। इसका फ़ायदा क्या होता है कि जो सॉइल लूज़ हो गया था जुताई के बाद, यानी कि प्लॉइंग के बाद जो मिट्टी लूज़ हो गई थी, अब उस मिट्टी को हम लेवलिंग करके बराबर कर देंगे तो अगर हवा चलेगी या पानी रहेगा तो ये सॉइल जो है इसका इरोजन नहीं होगा। और साथ ही साथ अगर लेवलिंग प्रॉपर है तो इरिगेशन भी प्रॉपर होगा। इसमें कुछ प्रिपरेशन ऑफ द सॉइल में जो हम कुछ इंस्ट्रूमेंट्स का यूज़ करते हैं, कुछ एग्रीकल्चरल यानी कि कृषि औजार का यूज़ करते हैं। जैसे कि बात करें प्लाव की, जिसको हम हिंदी में हल कहते हैं, तो इसका बहुत एंशियंट टाइम से, बहुत समय से यूज़ हो रहा है। कई बार मतलब इसको हम खाद मिलाने के लिए यानी मैन्योर को मिलाने के लिए या फिर अगर कुछ वीड्स हैं या खरपतवार जिसको कहते हैं तो उसको निकालने के लिए किया जा रहा है। ये क्या किसका मान लेते हैं कि स्टार्टिंग में ये लकड़ी का बना हुआ होता था जो कि बैल से या फिर किसी और जानवर की सहायता से खींचा जाता था। इसमें लोहे की एक बहुत ही मजबूत पत्ती लगी होती है जिसको कि हम इंग्लिश में फॉल कहते हैं।
और इसमें जो लकड़ी वाला पार्ट होता है, जहाँ जो लंबी सी लकड़ी लगी होती है, उसको हम हल शाफ्ट कहते हैं। आजकल इस इस प्रोसेस के लिए, जुताई के लिए हम क्या यूज़ करते हैं? ट्रैक्टर ड्रिवन कल्टीवेटर। ट्रैक्टर द्वारा संचालित कल्टीवेटर जो है वो न सिर्फ क्या बचाता है, श्रम बचाता है, बल्कि साथ ही साथ टाइम भी बचाता है। मेहनत और टाइम दोनों बचाता है, काम इजी तरीके से हो जाता है। तो आज की क्लास के लिए बस इतना ही। कल हम नेक्स्ट नेक्स्ट क्लास में हम selection and sowing of seeds पढ़ेंगे। जो आपके पुराने लेक्चर्स हैं उनको एक बार रिवाइज कर लीजिए, ताकि अब जो आपको पढ़ाया जा रहा है उसमें आपको कोई डाउट नहीं हो। और अगले टर्न पे हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे। Thank you class.